हेलो दोस्तों, jsscpariksha में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग jssc cgl के हिंदी के चैप्टर टू के बारे में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, जो पेपर टू में आपका चैप्टर नंबर टू दिया हुआ है, ठीक है, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। चैप्टर नंबर टू आप उससे समझिएगा, उसमें दिया हुआ है भाषा के विभिन्न रूप। ठीक है, सबसे पहले हम लोग इसमें जानेंगे रचनात्मक भाषा, राष्ट्रभाषा, राजभाषा, संचार भाषा इत्यादि के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि आखिर रचनात्मक भाषा क्या होता है। ठीक है, तो चलिए हम लोग आरंभ करते हैं रचनात्मक भाषा से। ठीक है, देखिए, रचनात्मक भाषा वह भाषा जिसमें साहित्य एवं पत्र पत्रिकाएं रची जाती है। वह भाषा जिसमें क्या होता है कि कोई साहित्य या पत्र पत्रिकाएं जो है वो रची जाती है, रचनात्मक भाषा कहलाती है। ठीक है, आप इसको सिंपली समझ लीजिए कि यदि ऐसी भाषा जिससे कि पत्र और पत्रिकाएं उससे रचे जा रहे हैं, इसीलिए उसको रचनात्मक बोलेंगे क्योंकि उसी से रचे जा रहे हैं। यही भाषा परिनिष्कृत या मानक भाषा के रूप में जानी जाती है। ठीक है, आमतौर पर जिस भाषा में साहित्य की रचना की जाती है या उसके लिए अपनाई जाती है वह मानक रूप होता है। ठीक है, देखिए, जिस भाषा में साहित्य की रचना यदि हम लोग कर रहे हैं तो वह भाषा उसके लिए क्या है, एक मानक रूप है। ठीक है, रचनात्मक भाषा को लोग साहित्य भाषा भी कहते हैं। ठीक है, देखिए, साहित्य भाषा उसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि उसी रचनात्मक शैली में, उसी रचनात्मक भाषा में साहित्य या पत्र पत्रिकाएं लिखी जाती है। ठीक है, इसीलिए हम लोग रचनात्मक भाषा को साहित्य भाषा भी कहते हैं। ठीक है, देखिए, जहाँ तक हिंदी भाषा के रचनात्मक का रूप का सवाल है, उसका संबंध उसके परिनिष्ठित या मानक रूप से है। हिंदी भाषा का मानक या परिनिष्ठित रूप अपनाया जाता है। इसके संबंध यही कहा जाएगा कि जो संप्रेषण की क्षमता भाषा में होनी चाहिए, उस क्षमता के आधार पर तो ही भाषा अपनाई जाती है। जो भाषा जितनी क्षमतावान होगी वह भाषा उतने ही भावों को अपने साथ लेकर चलेगी तथा लोग उससे उतने ही लाभान्वित होंगे। देखिए, जिस भाषा में क्षमता उसमें ज़्यादा होगा, ठीक है, और उसमें उस भाषा की भाव जो होगा वो सबसे नॉर्मल होगा, ठीक है, उसी भाषा को लोग क्या करेंगे, उसी भाषा से लोग जो है वो ज़्यादा लाभान्वित होंगे।
जिस तरह स्वच्छता का आकांक्षा हर इंसान मानव होता है, ठीक है, वहाँ वह संतुलित जीवन व्यतीत करता है, वहाँ वह स्वस्थ रह सकता है, सकुशल जीवन का आनंद उठाता है। ठीक उसी प्रकार परिनिष्ठित भाषा जो बनती है या जो रचनात्मक भाषा होती है वह साफ सुथरी होती है, उसको समझने में व्यक्ति को अधिक बल का प्रयोग नहीं करना पड़ता है। देखिए, इसको सिंपली समझ सकते हैं। यदि आपके रहन सहन में, ठीक है, खान पान में ये जो है एक स्वच्छता मेंटेन रहेगा, ठीक है, तो आपका जो जीवन रहेगा वो सकुशल और आनंदमय और साथ ही साथ स्वस्थ जीवन आप जी पाइएगा, ठीक है। उसी प्रकार से बोला जा रहा है कि यदि भाषा का जो रचनात्मक शैली है, ठीक है, वो साफ सुथरी हो, ठीक है, और किसी व्यक्ति को समझने में उसको अधिक बल उस पर नहीं दिया, न देना पड़े, ठीक है, तब ऐसी भाषा जो है दोस्तों वो रचनात्मक भाषा के शैली में आती है। हिंदी में वह क्षमता, गुण, विशिष्टता एवं बल एवं शक्ति आ गई है जिसको इसे इनकार नहीं किया जा सकता है। देखिए, यदि हिंदी और इंग्लिश में इंडिया के लेवल में तुलना की जाए तो इंडिया के लेवल में हिंदी जो है वो इंग्लिश से कहीं बेटर है, क्योंकि उसको ज़्यादा लोग समझ पाएंगे, ठीक है, ज़्यादा लोग उसमें अपना विचारों का, मंतव्यों का आदान प्रदान कर सकेंगे, ठीक है। आगे देखिए, यह और शक्तिमान बनने की ओर अग्रसर है। यदि मान लेते हैं कि यदि हंड्रेड परसेंट कोई देश में आदमी रह रहा है और वहाँ के हंड्रेड परसेंट में से ninety nine point nine percent यदि सब हिंदी बोल रहा है, तब हम लोग कह सकते हैं कि हिंदी की क्षमता जो है उस देश के लिए बेहद ही विशिष्ट है, ठीक है। तो इसी प्रकार से यहाँ भी बोला जा रहा है कि हिंदी भारत में और शक्तिमान बनने की ओर अग्रसर है। कहने का मतलब है कि अब ज़्यादातर लोग, जैसे कि साउथ के लोग भी अब हिंदी जानने लगे, ठीक है, तो इसीलिए ऐसे बोला जा रहा है। इसमें दो राय नहीं है कि जिस तरह अपनी क्षमता से विश्व में अपनी पहचान को उत्कृष्ट पर पहुंचने के लिए तत्पर है, वह उसकी विलक्षणता को उजागर कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पास विश्व लेवल के बारे में बात किया जा रहा है कि ऑल ओवर वर्ल्ड में हिंदी को अब लोग जो है वो जानने, समझने और एक दूसरे से आ, अपने विचारों को आदान प्रदान करने में उपयोग कर रहे हैं। यदि यह विलक्षणता बरकरार रही तो निश्चित रूप से सत्तासीन होगी, ठीक है। मतलब बोला जा रहा है कि यदि इसी प्रकार से हिंदी का विकास यदि बढ़ते जाएगा तो हम लोग एक दिन क्या करेंगे कि ऑल ओवर वर्ल्ड तक हिंदी को क्या करेंगे, एक सत्ता स्थापित कर देंगे।
ऐसी विलक्षणता रचनात्मक भाषा की विशेषताएं निम्नवत है। ठीक है, अब आगे दिया गया है कि रचनात्मक भाषा की क्या क्या विशेषता होती है उसके बारे में। तो चलिए हम लोग वन से आरंभ करते हैं। देखिए, पहला जो विशेषता है कि रचनात्मक भाषा व्याकरण के नियमों से बंधे हुए होते हैं। यानी कि जो भी रचनात्मक भाषा होती है उसमें एक सुव्यवस्थित, ठीक है, सुव्यवस्थित वाक्यों को संगठित करने के लिए उसमें एक व्याकरण का नियम कानून होता है। हिंदी भी एक रचनात्मक भाषा है जो व्याकरण के नियमों से बंधी रहकर अनुशासनात्मक परिचय दे रही है। ठीक है, मेनली देखा जाए तो हिंदी भी क्या है, हिंदी में भी एक व्याकरण है। ठीक है, हम लोग हिंदी को उचित रूप से बोलना, लिखना, पढ़ना इत्यादि व्याकरण के रूप में डिस्कस करते हैं। तो उसी प्रकार से बोला जा रहा है कि जो भी रचनात्मक रचनात्मक भाषा होगी उसका एक निश्चित व्याकरण और उसका एक नियम होगा। ठीक है, उसी के तौर तरीकों पर उसकी उस भाषाएं की व्याख्यान दी जाएगी। दूसरा है कि यह भाषा का परिनिष्ठित या मानक रूप स्वीकार किया गया है जिससे वह संतुलित एवं संतुष्ट रखने की क्षमता रखती है। अब यहाँ पास एक और बात किया जा रहा है कि उस भाषा के क्या है, संतुलन के बारे में बोला जा रहा है। ठीक है, मतलब उसका एक मानक रूप स्वीकार किया जाएगा जिसमें उस भाषा का संतुलन और संतुष्ट रखने की क्षमता होगी उस मानक रूप में। ठीक है, तीसरा है कि इस रूप में अलंकार का भी समावेश या आच्छादन होता है जिससे उसकी गंभीरता परिलक्षित होती है। ठीक है, और चौथा है कि रचनात्मक भाषा का क्षेत्र सीमित हुआ करती है, पर जैसे जैसे उसके समर्थकों की संख्या बढ़ती है उसका क्षेत्र विस्तृत हो जाता है। इसको हम लोग पहले भी डिस्कस कर लिए हैं कि यदि जहाँ पास जो भाषा को बोलने वाले लोग कम हैं और जैसे जैसे उस भाषा को बोलने वाले लोग ज़्यादा बढ़ते जाते हैं तो उस भाषा का जो दबदबा है वो एकाएक बढ़ जाता है। ठीक है, आगे है, यही कारण है कि हिंदी आज विश्व मंच पर अपनी पहचान के लिए मुहताज नहीं है। यह विश्व की त्रिस्तरीय भाषा बन चुकी है। ठीक है, अभी हिंदी को देखा जाए तो ऑल ओवर वर्ल्ड में फोर्थ रैंक पर आता है। ठीक है, चौथा रैंक पर हिंदी जो है वो सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भाषा है ऑल ओवर वर्ल्ड में। आगे देखिए, इसके बाद है पांचवा कि रचनात्मक भाषा का रूप बनावट एवं उसका स्थानित्व का गुण वर्षों तक स्थिर रहता है जब तक उसके समर्पित समर्थक उसे स्वीकार करते रहते हैं। सिक्स नंबर का है, रचनात्मक भाषा में परिवर्तन की गुंजाइश जल्दी जल्दी संभव नहीं है क्योंकि उसकी क्षमता, दक्षता, निपुणता एवं विशिष्टता उसके विलक्षण शक्ति को स्थिर किए हुए रहती है। देखिए, यदि रचनात्मक भाषा में हम लोग सोचेंगे कि बार बार परिवर्तन किया जाए तब वो रचनात्मक भाषा नहीं हो पाएगी, क्योंकि रचनात्मक भाषा एक मानक भाषा होती है, उसमें पत्र पत्रिकाएं और आ, उसमें पत्र पत्रिकाएँ वगैरह बन जाते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा कि उसकी जो शक्ति हो जाएगी, अगर उसको हम लोग परिवर्तन कर देंगे तो उसकी विलक्षणता शक्ति जो हो जाएगी वो कम हो जाएगी, ठीक है। तब उस स्थिति में वह रचनात्मक भाषा के शैली में नहीं रह पाएगी। सेवन नंबर का है कि रचनात्मक भाषा का रूप आम बोलचाल की भाषा से थोड़ी भिन्न होती है, क्योंकि उसमें साज सज्जा के भी गुण आ जाते हैं, उसमें आकर्षण के भी बू आने लगते हैं, ठीक है। इसीलिए रचनात्मक भाषा जो है वो आम बोलचाल की भाषा से थोड़ी सी भिन्न होती है, ठीक है। क्योंकि रचनात्मक भाषा बोलेंगे तो उसमें क्या हो जाती है, साज सज्जा, ठीक है। कहने का मतलब कि सुटेबल वर्डों का प्रोनाउंसिएशन करना उसमें बेहद ही ज़रूरी होता है, क्योंकि उसमें उस प्रकार का गुण आ जाता है, ठीक है। देखिए आगे, उपर्युक्त बातों के अध्ययन मनन से यह बात स्पष्ट हो जाती है कि समय और परिस्थिति के अनुसार उसके रूप में भी वे गुण साफ साफ झलकते नजर आते हैं, जिसे हम दो रूपों में अध्ययन कर सकते हैं, ठीक है। आगे इसके दो रूप दिए गए हैं। पहला दिया गया है विशुद्ध साहित्यिक रूप या विशिष्ट साहित्यिक रूप, और दूसरा दिया गया है लोक साहित्यिक या पत्र पत्रिकाओं में प्रयुक्त रूप, ठीक है। तो दोनों रूपों को हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे। चलिए हम लोग विशुद्ध साहित्य रूप या विशिष्ट साहित्यिक रूप से आरंभ करते हैं। देखिए, इसके अंतर्गत के नियमों के अनुशासित हो, यह साहित्य समाज का पथ प्रदर्शक होता है, जिसके आधार पर राष्ट्र का निर्माण होता है। वह समाज को संतुलन की दृष्टि से देखता है। जब समाज असंतुलित हो जाता है तो तब वर्ग संघर्ष की संभावना बनने लगती है। ऐसे तो यह भी कहा जाता है कि इस प्रकार की रचना शिक्षित एवं बुद्धिजीवी वर्ग के लिए हुआ करती है, पर यह बात उतनी ही सत्य नहीं है जितनी सत्यता की वकालत करते हैं। देखिए, यहाँ पास विशुद्ध साहित्य रूप का विशिष्ट साहित्य रूप का वर्णन किया गया है कि इस प्रकार का जो भाषा है उसको सिर्फ शिक्षित वर्ग के लोग बोल बोल सकते हैं या यूज कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन यह टेम्पोरली ऐसा नहीं माना जाता है, ठीक है। देखिए, क्योंकि जब रचनात्मक भाषा साहित्य को अंगीकार करती है तब उसका क्षेत्र क्या हो जाता है, विस्तृत होने लगता है, मतलब बढ़ने लगता है। तब उसे कैसे संतुलन में रखकर अपना अन्य भाषाओं के शब्द को अपने में पचाया जाए, यह क्षमता भी विकसित करनी पड़ती है, ठीक है। मान लेते हैं कि अभी हिंदी है, ठीक है। हिंदी में क्या है कि उसमें हम लोग थोड़ा सा मगही ऐड कर देते हैं, जैसे नागपुरी ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो उसमें हिंदी में क्या है कि नागपुरी को और मगही इत्यादि को उसमें पचाने की शक्ति है, ठीक है। यह क्षमता दिन प्रतिदिन हिंदी की बढ़ती जा रही है। यही कारण है कि हिंदी में संस्कृत, अंग्रेजी, अरबी, फारसी, उर्दू तथा अन्य क्षेत्रीय बोली के भी शब्दों को अपने में पचाकर अग्रसर हो रही है, ठीक है। अग्रसर मतलब आगे बढ़ रही है। यही विलक्षण शक्ति इसकी पहचान है, जिसके आधार पर यह विश्व मंच पर अपने को स्थापित करने में सफलता की ओर अग्रसर है। चलिए आगे देखते हैं। आगे है लोक साहित्य एवं पत्र पत्रिकाओं में प्रयुक्त, ठीक है। देखिए, लोक साहित्य एवं पत्र पत्रिकाओं में प्रयुक्त में इसके अंतर्गत उस साहित्य से थोड़ा निम्न रूप देखने को मिलता है। यह रूप लोक साहित्य, बाजार साहित्य, पत्र पत्रिकाओं तथा समाचार पत्रों में मिलता है। यह रूप भी परिनिष्ठित एवं मानक रूप के निकट ही होता है, पर अगर कभी कुछ रहती है तो वह है गंभीरता। गंभीरता इसके कारण है। इसकी भाषा में आम बोल बोलचाल के शब्द भी प्रयुक्त होते हैं। इसकी रचनाओं में आम बोल जो बोलचाल करते हैं उसके जो शब्द हैं वो अधिक प्रयुक्त होते हैं। ठीक है, ये लोक साहित्य एवं पत्र पत्रिकाएं प्रयुक्त रूप के बारे में डिस्कस किया जा रहा है कि इस प्रकार के मानक भाषा में जो है ना बहुत प्रकार के, जैसे कि हम लोग जो आम बोलचाल में यूज करते हैं तो इनमें भी वैसे वैसे वर्ड जो है वो मिक्स रहते हैं। अतः स्पष्ट है कि रचनाकार पाठक वर्ग को ध्यान में रखकर अपनी रचनात्मक कला को प्रदर्शित करता है, जहां पाठक को अपने जीवन के कड़ा सत्य से भी उसे अवगत कराने की कोशिश करता है। उस कड़वाहट को कैसे कम किया जाए यह भी गुण रचनाकार में होता है। उस कड़वाहट को घूंट कर कैसे गला से उतरा उतरवाया जाए, यह चमत्कार करने की क्षमता रचनाकार में होती है। वह हर तरह की प्राकृतिक घटनाओं से अवगत होता है, यह अवगत कराकर भी सचेत करता है। इसलिए रचनाकार को भविष्य दृष्टा की भविष्य दृष्टा भी कहा जाता है। भविष्य दृष्टा मतलब होता है कि भविष्य में उसको आगे देखकर रचना करने वाला। ठीक है, चलिए ये चैप्टर का जो हार्ड टॉपिक था वो कंप्लीट हो गया। अब देखिए, अब राष्ट्रभाषा से आरंभ होता है। राष्ट्रभाषा से आपको सिंपली जो है वो समझ में आने लगेगा। देखिए, राष्ट्रभाषा शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है पूरा या समस्त राष्ट्र के प्रयुक्त भाषा, अर्थात आम जन की भाषा। मतलब उस देश में जोन भाषा जो है वो सबसे ज़्यादा बोला जा रहा है, ठीक है, ऐसे हम लोग समझ सकते हैं कि उसको हम लोग राष्ट्रभाषा बोलेंगे। ठीक है, देखिए, जो भाषा समस्त राष्ट्र में जन जन के विचार विनिमय का साधन या माध्यम हो उसे राष्ट्रभाषा कहते हैं। मतलब मान लीजिए कि उस देश के नागरिक उस भाषा को, ठीक है, मतलब 95 परसेंट से ज़्यादा लोग उस भाषा को समझ पा रहे हैं, बोल पा रहे हैं, ठीक है, तो उस कंडीशन में क्या हो जाता है कि उसको हम लोग राष्ट्रभाषा कह सकते हैं। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान राष्ट्रभाषा की आवश्यकता होती है। भारत के संदर्भ में इस आवश्यकता की पूर्ति हिंदी ने की है। ठीक है, यही कारण है कि हिंदी स्वतंत्रता संग्राम के दौरान 1900 ईस्वी से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी राष्ट्रभाषा बनी। देखिए, स्वतंत्रता संग्राम का तात्पर्य है कि यदि मान लेते हैं कि कोई यदि साउथ का नेता, ठीक है, जब 1900 से उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच ईस्वी के बात किया जा रहा है, मतलब कोई यदि साउथ का स्वतंत्रता संग्राम के यदि नेता हैं वो उत्तर भारत में आए हुए हैं, ठीक है, और उनको हिंदी का उच्चारण यानी कि हिंदी बोलने नहीं आ रहा है, उनको मंच से हिंदी बोलने नहीं आ रहा है, तो उनकी भाषा को लोग उत्तर भारत के लोग जब तक समझ नहीं पाएंगे तो उनका समर्थन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए जो था दोस्तों वो 1900 से उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के बीच जब स्वतंत्रता संग्राम किया जा रहा था तो उस समय ज़्यादा हिंदी का प्रयोग किया जा रहा था, क्योंकि उस समय भी ज़्यादातर लोग हिंदी को समझ पाते थे, ठीक है। तो जब ज़्यादा लोग समझ पाएंगे तो ज़्यादा लोग उस संग्राम में जुट पाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए उसको राष्ट्रभाषा भी घोषित कर दिया गया। आगे देखिए, यह एक संवैधानिक शब्द नहीं है, बल्कि यह प्रयोगात्मक, व्यवहारिक एवं जन मान्यता प्राप्त शब्द है। यह सामाजिक सांस्कृतिक मान्यताओं के द्वारा सामाजिक सांस्कृतिक स्तर पर देश को जोड़ने का काम करती है। अर्थात राष्ट्रभाषा की प्राथमिक शर्त देश में भी समुदाय के बीच भावात्मक एकता स्थापित करना होता है। इसका विस्तृत क्षेत्र देशव्यापी होता है, मतलब जो राष्ट्रभाषा होगा उसका जो सबसे बड़ा क्षेत्र होगा वो ऑल ओवर इंडिया, मतलब उस देश में होगा, ऑल ओवर कंट्री में। यह सारे देश की संपर्क भाषा होती है। इसका व्यापक जनाधार होता है। इसका स्वभाव लचीला होता है। इसे जनता के अनुरूप किसी भी रूप में ढाला जा सकता है, ठीक है। आगे देखिए, आगे है संविधान में भाषाओं के सवाल पर जो महत्वपूर्ण तथ्यों को प्रस्तुत किया गया है उसी से हम भाषा के बारे में चिंतन का अनुमान लगा सकते हैं। भाषा के संविधान में सत्रह भाग हैं, ठीक है, सॉरी भारत के संविधान में ऑल ओवर यहाँ पास सत्रह भाग के बारे में बात किया जा रहा है, जिसमें से एक भाग जो है वो पूरा भाषा के ऊपर निर्गत है। कुल तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद में से ग्यारह भाषाएं के लिए है, ठीक है, ग्यारह क्या है, भाषाओं के लिए है, जो लगभग तीस परसेंट बनता है। नौवीं अनुसूचियों में से एक जो है अष्टम अनुसूची भारत के भाषा के सवाल के ऊपर है। मतलब आठवीं अनुसूची में जो इंडिया के संविधान में बाईस भाषाओं के बारे में वर्णन किया है उसके बारे में यहाँ पास दिया गया है। अब देखिए, भाषा के संदर्भ में जो चिंतन दिखाई पड़ता है वह जनतांत्रिक है तथा राष्ट्रीय दृष्टि से संघीय प्रकृति का है। भाषा के आलोक में राष्ट्रीय स्तर पर तीन बातें सामने आती है। पहला आती है राष्ट्रभाषा, दूसरा आता है राजभाषा और तीसरा आता है संपर्क भाषा, ठीक है। हम लोग राष्ट्रभाषा को अभी कम्प्लीटली डिस्कस कर चुके हैं, आगे आने तक हम लोग राजभाषा और संपर्क भाषा दोनों को डिस्कस करेंगे। चलिए आगे देखते हैं अंग्रेजों का मंतव्य क्या था इस पर, ठीक है। देखिए, राष्ट्रभाषा के साथ जनता का भावात्मक लगाव होता है, क्योंकि उसके साथ जनसाधारण की सांस्कृतिक परंपराएं जुड़ी रहती है। यह कोई स्वदेशी भाषा ही होती है। ठीक है, देखिए मान लेते हैं कि इंडिया का आदमी है, तो इंडिया का आदमी यदि फ्रेंच बोलेगा तो ज़्यादा प्यार उसको हिंदी बोलने में आएगा कि ज़्यादा फ्रेंच बोलने में। ऑफ कोर्स है कि वो जो है अपना स्वदेश की भाषा का ही उपयोग या मान्य मर्यादा उसको ज़्यादा देगा। ठीक है, यह भाषा सारे देश की संपर्क भाषा होती है। ठीक है, मतलब जो उस कंट्री में बाउंड्री के अंदर है उसके बारे में बताया जा रहा है। हिंदी दीर्घकाल से सारे देश में जन जन के पारंपरिक पारस्परिक संपर्क की भाषा रही है। ठीक है, हिंदी के बारे में तो आपको बताना नहीं पड़ेगा क्योंकि हिंदी जो है बहुत पुरानी भाषा है और ये जनसंपर्क की पारस्परिक संपर्क की भाषा है। यह केवल उत्तर भारत की भाषा नहीं बल्कि दक्षिण भारत के आचार्यों जैसे कि वल्लभाचार्य, रामानुज आदि ने भी इसी भाषा के माध्यम से अपने मतों का प्रचार किया है। मतलब जो भी दक्षिण के भी थे जैसे कि आचार्य लोग जैसे वल्लभाचार्य जी, रामानुज जी, तो ये भी लोग जब कहीं पर जाते थे, ठीक है, तो इन लोग भी क्या करते थे कि हिंदी में भी अपने अनुयायियों को कुछ संदेश देते थे। ठीक है, चलिए आगे देखिए। अहिंदी भाषी राज्यों के भक्त संत कवियों असम के शंकर देव, महाराष्ट्र के ज्ञानेश्वर व नामदेव, गुजरात के नरसिंह मेहता, बंगाल के चैतन्य आदि ने इसी भाषा को अपने धर्म और साहित्य का माध्यम बनाया था। ठीक है, देखिए कंपनी सरकार ने भी विलियम कॉलेज, ठीक है, विलियम कॉलेज में हिंदुस्तानी विभाग खोलकर अधिकारियों को हिंदी सिखाने की व्यवस्था दी थी। यहाँ से हिंदी में पढ़े हुए अधिकारियों ने भिन्न भिन्न क्षेत्रों में उसका प्रत्यक्ष लाभ देखकर मुक्त कंठ से हिंदी को सहारा था। ठीक है, सहारा लिया हिंदी का। विलियम केरी ने 1816 ईस्वी में लिखा, हिंदी किसी एक प्रदेश की भाषा नहीं बल्कि देश में सर्वत्र बोली जाने वाली भाषा है। ठीक है, उस समय ये शायद डिस्कस किया होगा कुछ इंडिया के बारे में, इसीलिए तो ऐसे लिखा। ठीक है, विलियम केरी नाम याद रखिएगा, 1816 ईस्वी ईयर भी याद रखिएगा। देखिए एच टी कोलब्रुक ने लिखा है, जिस भाषा का व्यवहार भारत के प्रत्येक प्रांत के लोग करते हैं, जो पढ़े लिखे तथा अनपढ़ दोनों की साधारण बोलचाल की भाषा है, जिसको प्रत्येक गांव में थोड़े बहुत लोग अवश्य समझ लेते हैं, उसी का यथार्थ नाम है हिंदी। ये लिखे हैं एच टी कोलब्रुक ने। ठीक है, आगे देखिए, उक्त विद्वानों ने मंतव्यों से स्पष्ट होता है कि हिंदी की व्यवहारिक उपयोगिता, देशव्यापी प्रसार एवं प्रयोगगत लचीलेपन के कारण अंग्रेजों ने हिंदी को अपनाया था। उस समय हिंदी और उर्दू को एक ही भाषा मानी जाती थी, जो लिपि में लिखी जा जो लिपियों में लिखी जाती थी।
अंग्रेज़ों ने हिंदी को प्रयोग में लाकर हिंदी का महती संभावना की ओर राष्ट्रीय नेताओं एवं साहित्यकारों का ध्यान खींचा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, आगे है धर्म या समाज सुधारकों का मंतव्य। देखिए, धर्म या समाज सुधारकों की लगभग सभी संस्थाओं ने हिंदी के महत्व को भांपा और हिंदी का की हिमायत की। ठीक है, राजा राम मोहन राय ने कहा, इस समग्र देश की एकता के लिए हिंदी अनिवार्य है। ब्रह्म समाजी केशव चंद्र ने कहा, भारतीय एक ऐसी, भारत एक कैसे हो, ठीक है, जिसमें उन्होंने लिखा है, उपाय है सारे भारत में एक भाषा का जब व्यवहार होगा तब भारत एक हो सकता है। देखिए, अभी जितनी भाषाएँ भारत में प्रचलित हैं उसमें हिंदी भाषा लगभग सभी जगह प्रचलित है। ठीक है, प्रेजेंट की बात करेंगे तो यह हिंदी अगर भारतवर्ष की एकमात्र भाषा बनाई जाए तो यह काम सहज ही और शीघ्र संपन्न हो सकता है, क्योंकि अब सभी लोग समझने लगे, हिंदी ज़्यादा बोलने लगे, समझने लगे। ठीक है, तो अब शीघ्र हो सकता है। आर्य समाज के संस्थापक दयानंद सरस्वती ने भी अपनी बात अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने के लिए तथा देश की एकता को मजबूत करने के लिए अपना सारा धार्मिक साहित्य हिंदी में ही लिखा है। उनका कहना था कि हिंदी के द्वारा सारे देश को एक सूत्र में पिरोया जा सकता है। अरविंद घोष ने भी सलाह दी है कि अपनी अपनी मातृभाषा की रक्षा करते हुए सामान्य भाषा के रूप में हिंदी को ग्रहण करें। चलिए आगे पढ़ेंगे हम लोग कांग्रेस के नेताओं का योगदान हिंदी के संदर्भ में। देखिए, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने यद यद्यपि में मैं उन लोगों में से हूँ जो चाहते हैं कि जिनका विचार है कि हिंदी ही भारत की राजभाषा हो सकती है, तिलक ने भारतवासियों से आग्रह किया कि हिंदी सभी लोग सीखें। महात्मा गांधी राष्ट्र के लिए राष्ट्रभाषा को नितांत आवश्यक मानते थे। उनका कहना था, राष्ट्रभाषा के बिना राष्ट्र क्या है, गूंगा है। गांधी जी हिंदी के प्रश्न को स्वराज का प्रश्न मानते थे। हिंदी का प्रश्न स्वराज का प्रश्न है। उन्होंने हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में सामने रखकर भाषा समस्या पर गंभीरता से विचार किया। उनके अनुसार राष्ट्रभाषा के लिए एक लक्ष्य या शर्तें होनी चाहिए, जैसे कि अल अमलादारों माने राजकीय अधिकारियों के लिए वह भाषा सरल होनी चाहिए। दूसरा, यह जरूरी है कि भारतवर्ष के बहुत लोग उस भाषा में भाषा को बोलते हों। तीसरा, उस भाषा के द्वारा भारतवर्ष का अपनी धार्मिक, आर्थिक और राजनीतिक व्यवहार हो सकना चाहिए। ठीक है, ये सब गांधी जी का विचार था। देखिए, चौथा विचार है उनका कि राष्ट्र के लिए वह भाषा आसान होनी चाहिए। उस भाषा का विचार करते समय किसी क्षणिक अल्पस्थायी स्थिति पर जोर नहीं होना चाहिए। ठीक है, उस वर्ष 1918 ईस्वी में हिंदी साहित्य सम्मेलन के इंदौर अधिवेशन में सभापति पद से भाषण देते हुए गांधी जी ने राष्ट्रभाषा हिंदी का समर्थन किया। मेरा मत है कि हिंदी ही हिंदुस्तान की राष्ट्रभाषा हो सकती है और होनी ही चाहिए। वर्ष उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में सी राजगोपालाचारी ने दक्षिण वालों को हिंदी सीखने की सलाह दी और कहा, हिंदी भारत की राजभा राष्ट्रभाषा तो है ही, यह जनतंत्रात्मक भाषा भारत में राजभाषा भी होगी। ठीक है, वर्ष उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में प्रस्तुत नेताजी सॉरी प्रस्तुत नेहरू रिपोर्ट में भाषा संबंधी सिफारिश में कहा गया था, देवनागरी अथवा फारसी में लिखी जाने वाली हिंदुस्तानी भारत की राजभाषा होगी, परंतु कुछ समय के लिए अंग्रेजों का उपयोग जारी रहेगा। अंग्रेजी का उपयोग कुछ समय के लिए जारी रहेगा। सिवाय देवनागरी या फारसी की जगह देवनागरी तथा हिंदुस्तानी की जगह हिंदी रख देने के अंततः स्वतंत्र भारत के संविधान में इसी मत को अपना लिया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है उन्नीस सौ उनतीस में सुभाष चंद्र बोस ने कहा, प्रांतीय ईर्ष्या द्वेष को दूर करने में जितनी सहायता इस हिंदी प्रचार से मिलेगी उतनी दूसरी किसी चीज़ से नहीं मिल सकती। अपनी प्रांतीय भाषाओं को भरपूर उन्नति कीजिए, उसमें कोई बाधा न डालना चाहिए और न हम किसी की बाधा को सहन ही कर सकते हैं, पर सारे प्रांतों की सार्वजनिक भाषा का पद हिंदी या हिंदुस्तानी को मिलना चाहिए। देखिए, सुभाष चंद्र बोस बोल रहे थे कि अपने जो क्षेत्रीय भाषा है उसको आप बढ़ावा दीजिए, ठीक है, हम लोग उसमें रोक टोक नहीं करेंगे, लेकिन साथ ही साथ सार्वजनिक भाषा की यदि बात की जाए, ठीक है, तो उसमें हिंदी का जो है वो महत्व ज़्यादा दीजिए, ठीक है। चलिए आगे है राजभाषा के बारे में। देखिए राजभाषा, राजभाषा का शाब्दिक अर्थ राजकाज की भाषा, ठीक है, जो भाषा देश के राजकीय कार्यों के लिए प्रयुक्त होती है वह राजभाषा कहलाती है, ठीक है। यह भाषा सरकारी कामकाज चलाने के लिए आवश्यक मानी जाती है। राष्ट्रभाषा वो हो गया कि देश में ज़्यादा लोग जो बोलते हैं, ज़्यादा समझते हैं, ठीक है, वो हो गया आपका राष्ट्रभाषा, ठीक है। लेकिन राजभाषा हो गया कि वह भाषा जो उस देश के जितने भी राजकाज हैं वो उसी भाषा से हो रहे हैं, ठीक है, देखिए यहाँ पास है कि वह राष्ट्रभाषा कहलाती है जो कि वह देश या राज्य की राजकाज की भाषा हो। ठीक है, मतलब वहाँ के राजकीय कार्यों के लिए उपयोग होता हो। ठीक है, देखिए स्वशासन आने के पश्चात राजभाषा की आवश्यकता होती है। प्रायः राष्ट्रभाषा ही स्वशासन आने के पश्चात राजभाषा बन जाती है। तो हम लोग की राष्ट्रभाषा कौन था? हिंदी था, इसलिए राजभाषा भी कौन बन गया? हिंदी बन गया। ठीक है, भारत में भी राष्ट्रभाषा हिंदी जो राजभाषा का दर्जा प्राप्त हुआ है। राजभाषा एक संवैधानिक शब्द है। हिंदी को 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को संवैधानिक रूप से राजभाषा घोषित किया गया। मतलब उस देश में, मतलब भारत में अब इसी भाषा में कामकाज होगा ऑफिशियली। इसलिए प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। ठीक है, यह भाषा देश को अपने प्रशासनिक लक्ष्यों के द्वारा राजनीतिक आर्थिक इकाई में जोड़ने का काम करती है। यही भाषा प्राथमिक शर्तें राजनीतिक प्रशासनिक एकता कायम करता है। राजभाषा का प्रयोग क्षेत्र सीमित होता है। वर्तमान समय में भारत सरकार के कार्यालय एवं कुछ राज्यों हिंदी क्षेत्र के राज्यों में राजकीय हिंदी में होता है। राज का जो हिंदी में होता है, अन्य राज्य सरकारों में अपनी भाषा में कार्य करती है, हिंदी में नहीं। महाराष्ट्र में मराठी, पंजाब में पंजाबी, गुजरात में गुजराती इत्यादि। कहने का मतलब देखिए, जो राजभाषा है ना, इसका एक सीमित क्षेत्र होता है। क्योंकि मान लेते हैं कि पंजाब है तो पंजाब में पंजाबी उपयोग होगा, महाराष्ट्र है वहाँ पर मराठी उपयोग होगा वहाँ के राजकाज में। लेकिन जहाँ जहाँ पर हिंदी बोला जाता है वहाँ का राजकाज जो है वो हिंदी से ही किया जाएगा। ठीक है, जैसे कि आपका झारखंड हो गया, ठीक है, बिहार हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस में है संघ की राजभाषा। ठीक है, देखिए संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। अंकों का रूप भारतीय अंकों का अंतर्राष्ट्रीय रूप होगा। इस संविधान के प्रारंभ से पंद्रह वर्ष की अवधि तक उस सभी शासकीय प्रयोजनों के लिए अंग्रेजी भाषा का प्रयोग किया जाएगा जिनके लिए पहले प्रयोग किया जा रहा था। ठीक है, परंतु राष्ट्रपति उक्त अवधि के दौरान संघ के राष्ट्र राज शासकीय प्रयोजनों में से किसी के लिए अंग्रेजी भाषा के अतिरिक्त हिंदी भाषा और भारतीय अंकों के अंतर्राष्ट्रीय रूप के अतिरिक्त देवनागरी का प्रयोग प्राधिकृत कर सकूँगा। तीसरा है कि संसद उक्त पंद्रह वर्षों की अवधि के पश्चात विधि द्वारा ऑप्शन ए सॉरी विधि द्वारा अंग्रेजों की भाषा है या अंकों के देवनागरी रूप है या एवं ऐसे प्रयोजनों के लिए प्रयोग उपबंधित कर सकेगी ऐसी विधि से निर्दिष्ट किए जाएं। आगे अनुच्छेद तीन सौ चौवालीस, देखिए राजभाषा के संबंध में आयोग पाँच वर्ष के उपरांत राष्ट्रपति द्वारा और संसद की समिति दस वर्षों की उपरांत, यानी कि अनुच्छेद 345 में राज्य की राजभाषा या राजभाषाएं प्रादेशिक भाषा के बारे में है। भाषाएं या हिंदी ऐसी व्यवस्था होने तक अंग्रेजी का प्रयोग जारी है। अनुच्छेद तीन सौ छियालीस, एक राज्य दूसरे राज्य के बीच या किसी राज्य और संघ के बीच पत्रादि की राज्य भाषा द्वारा तत्सम प्राधिकृत भाषा आपसी करार होने पर दो राज्यों के बीच का, जैसे हिंदी है। आज़ादी मिलने के बाद देश की शासन व्यवस्था का समस्त कार्य देश की भाषा में ही करना अनुभव किया गया। ठीक है, फलस्वरूप संविधान में राजभाषा संबंधी व्यवस्था करके देवनागरी लिपि में लिखी जाने वाली हिंदी भाषा को अंग्रेजी के स्थान पर राजभाषा के रूप में अपनाया गया। आगे है इसके बाद कि संविधान में संघ शासन के संदर्भ में केवल राजभाषा हिंदी की बात की गई है, किंतु देश की बहुभाषिक बहुभाषिकता की स्थिति और देश में विद्यमान अन्य भाषाओं के महत्वपूर्ण महत्व को स्वीकार करते हुए संविधान निर्माताओं ने हिंदी सहित 22 प्रमुख भाषाओं को संविधान की आठवीं अनुसूची में मान्यता प्रदान की है, जिसकी सूची कुछ इस प्रकार है। पहला असमिया, उड़िया, उर्दू, कन्नड़, कश्मीरी, गुजराती, तमिल, तेलुगु, पंजाबी, बंगाली, मराठी, मलयालम, संस्कृत, सिंधी, मणिपुरी, नेपाली, कोंकण, हिंदी, संथाली, डोगरी, बोडो और मैथिली। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देश की सांस्कृतिक एवं मार्मिक स्तर पर जो जोड़ने का महत्व दायित्व संस्कृत को था, जो लगभग तीन हजार वर्षों तक अपने दायित्व को निभाया। अब यह दायित्व हिंदी ने अपने ऊपर लिया। हिंदी ही अखिल भारतीय भाषा बनने की क्षमता है। तब से अब तक देश के विभिन्न प्रांतों में आबाद गीतों से हिंदू हिंदी का प्रांजल धार प्रवाहित हो रही है। आगे देखिए, आगे है संपर्क भाषा। देखिए, संपर्क भाषा का प्रयोग अंग्रेजी के लिंगुआ फ्रेंका के प्रसिद्ध रूप के रूप में किया जाता है। लिंगुआ फ्रेंका से तात्पर्य है लोग, लोक बोली अथवा अन्य भाषा बोली, ठीक है, अन्य सामान्य बोली। जिस भाषा के माध्यम से एक क्षेत्र के लोग देश के अन्य क्षेत्रों के निवासियों से अथवा एक भाषा के बोलने वाले लोग अन्य भाषा भाषियों से अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं, उसे लिंगुआ फ्रेंका अथवा संपर्क भाषा कहा जाता है। ठीक है, भारत विभिन्नताओं को देश, यहाँ भाषाओं की संख्या सैकड़ों में है। बाईस भा बाईस भाषाएँ तो संविधान की अष्टम सूची में है, उल्लेखित है वह। ठीक है, इस इस दृष्टि में यहाँ संपर्क भाषा का विशेष महत्व है। भारत के इतिहास के अवलोकन कर करें तो हम पाते हैं कि यहाँ युगों में मध्य देश की भाषा सारे देश की मध्य भाषाओं अथवा संपर्क भाषा रही है। संस्कृति पाली अथवा प्राकृत किसी क्षेत्र विशेष तक सीमित नहीं थी। तमिल भाषी प्रदेशों में 200 ईस्वी से ही संस्कृत राजभाषा के रूप में स्वीकार कर लिया गया था। शिक्षा, दीक्षा, प्रशासकीय और सांस्कृतिक कार्यों में ही नहीं वरन शिष्ट काव्य और शास्त्रों ने प्रणयन में भी संस्कृत भाषा शामिल था। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, स्पष्ट है कि तमिल प्रदेशों ने संस्कृत को राष्ट्रभाषा के रूप में स्वीकार कर लिया था। मध्यकाल हिंदी के विकास और अन्य क्षेत्रों में संपर्क का काल रहा। इस काल में दक्षिण के आचार्यों वल्लभाचार्य, रामानुज, निम्बार्क, रामानंद आदि ने संपर्क भाषा के महत्व को समझा और भरसक इसे संप्रेषण का माध्यम बनाया। हिंदी को संपर्क भाषा बनाने में बॉलीवुड का बहुत बड़ा हाथ रहा है। हिंदी फ़िल्में का सबसे अधिक निर्माण महाराष्ट्र की मुंबई नगरी में होता है। मुंबई व्यापार का भी गढ़ है। रेडियो और टीवी के माध्यम से भी हिंदी का प्रसार हुआ है और सारे भारत के लोग हिंदी को थोड़ा बहुत जानते समझते हैं। दिल्ली में ही लगभग पूरे भारत के लोग एक साथ रहते हैं और हिंदी के माध्यम से अपने सारे कार्य निपटाते हैं। आगे देखिए, किसी भी भाषा का प्रारंभिक रूप बोली होती है। सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक, राजनीतिक आदि कारणों से कोई बोली विकसित होकर भाषा का रूप धारण कर लेता है। उसका प्रयोग क्षेत्र विस्तृत हो जाता है। भिन्न भिन्न बोलियों के प्रयोक्ता समाज जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में उक्त भाषा का प्रयोग करने लगते हैं। ठीक है, विद्वानों के प्रयासों के भाषा के रूप में स्थायित्व मिलता है और इसका एक आदर्श तथा मानक रूप बन जाता है। शिष्ट जन उस मानक रूप के प्रयोग करने लगते हैं तथा सामान्य जन जो यत्किंचित क्षेत्रीय प्रभावों के साथ उस भाषा का प्रयोग करने लगते हैं। राष्ट्रभाषा हिंदी के स्वरूप से तात्पर्य है सर्वसाधारण से लेकर शिक्षित वर्ग तक सबके द्वारा प्रयुक्त की जाने वाली भाषा का सर्वमान्य रूप। इसका प्रयोग भारत के अधिकांश भूभाग में किया जाता है। पश्चिम में राजस्थान, हरियाणा से लेकर उत्तर में हिमालय प्रदेश और पूर्व में बिहार, झारखंड तथा छत्तीसगढ़ तक प्रायः सभी इसका प्रयोग करते हैं। हिंदी को राष्ट्रभाषा की ओर अग्रसर करने में उस समय अन्य अनेक लोगों ने अपनी भूमिका निभाई। ब्रह्म समाज के केशवा चंद्र सेन ने के विचारों का उल्लेख पहले हो चुका है। इन्हीं के प्रेरणा से महर्षि दयानंद ने हिंदी में भाषण देना प्रारंभ किया और हिंदी में सत्यार्थ प्रकाश की रचना किए। ब्रह्म समाज के संस्थापक राजा राम मोहन राय मानते थे कि केवल हिंदी ही अखिल भारतीय भाषा बन सकती है। आर्य समाज के संस्थापक महर्षि दयानंद सरस्वती मूलतः गुजराती थे, परंतु अपने भाषणों, ग्रंथों, लेखों में उन्होंने हिंदी का वरीयता दिए है, हिंदी को ज़्यादा। देखिए आगे है संचार भाषा क्या है उसके बारे में। देखिए संचार भाषा, जन संचार शब्द दो शब्दों के संयोग से बना है, जिसका प्रथम शब्द जन और दूसरा होता है शब्द, इससे बन जाता है संचार। देखिए जन का शाब्दिक अर्थ होता है लोग अर्थात मानव तथा शरीर। संचार का शाब्दिक अर्थ होता है दो या दो से अधिक तत्वों के बीच सूचनाओं, विचारों एवं भावनाओं का आदान प्रदान करना। इस प्रकार कहा जा सकता है लोगों तक सूचनाओं, विचारों एवं भावनाओं के आदान प्रदान करने करना जन संचार है। संचार शब्द की उत्पत्ति चर से हुई है, जिसका अर्थ होता है चलना या एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचना। संचार के संबंध में व्हीलर ने कहा, संचार अनुभवों की साझेदारी है। इसका श्रेणी गणेश तब होता है जब स्रोत का संचारक एवं एक उद्देशक उद्देश्य के साथ अपने किसी विचार या संदेश या भावना को किसी एक तक पहुंचाता पहुंचाना चाहता है, तब संचार की शुरुआत होती है। संचार जब जब संचार की प्रतिक्रिया बड़े पैमाने पर होती है तब वह जनसंचार कहलाती है। इसके संबंध में कहा जा सकता है कि हम किसी भाव या विचारों या जानकारी या तथ्यों को दूसरे दूसरों तक पहुंचाते हैं और प्रक्रिया सामूहिक पैमाने पर होती है, तब यह प्रक्रिया जन से चार कहला कहलाने लगते हैं। ठीक है, जनसंचार। आगे देखिए, आगे है कि जनसंचार का मुख्य उद्देश्य जानकारी या भाव या विचार या तथ्यों को समाज के उन लोगों तक पहुंचाना है जहां तमाम लोग उससे संबंध रखते हैं। आगे है कि भारत एक लोकतांत्रिक देश है। ठीक है, इस देश के लोग तक समाचार पहुंचना साधारण काम नहीं है, उसमें भी घर घर। इस कठिन काम को करने का संकल्प लेना यह बहुत बड़ी बात है। फिर भी इसके संकल्पित लोग विश्वास, निष्पक्षता, निष्ठा एवं त्यागी लोग अपने काम में व्यस्त हैं। यह कल्याणकारी कार्य जिसको बखूबी निर्वहन संचार कर रहा है। जनसंचार के माध्यम प्रमुख माध्यम तीन हैं, जिसमें मुद्रित माध्यम, श्रव्य माध्यम और दृश्य माध्यम के नाम से जाना जाता है। पहला देखिए मुद्रित माध्यम। देखिए, वैसे संचार माध्यम जिसके संप्रदान का कार्य मुद्रण से प्रकाशित होता है, ठीक है, मुद्रित माध्यम होता है, जिसके अंतर्गत संचार पत्र, इंटरनेट पत्र पत्रिकाएं आते हैं, जिसके छपे हुए शब्दों में स्थायित्व होता है, जिसके संचार से को धीरे धीरे आराम से पढ़ा जा सकता है, इसको बार बार पढ़ने की सुविधा प्राप्त होती है। इसका सबसे बड़ा लाभ है कि इन्हें लंबे समय तक सुरक्षित रखकर संदर्भ की तरह इनका उपयोग किया जाता है। इसका संबंध भाषा से होता है, इससे भाषा का विस्तार होता है। यह चिंतन, मनन, विचार एवं विश्लेषण की भी माध्यम है। आगे है मुद्रित माध्यम की कुछ विशेषताएं या खामियां, जिसको से इनकार किया नहीं जा सकता है। उसकी सबसे बड़ी खामी या कमी यह है कि केवल साक्षर लोग ही इससे विशेष लाभ प्राप्त करते हैं। इस व्यवस्था में औपचारिक या अनौपचारिक शिक्षा प्राप्त योग्य लोग के लिए उपयोगी होता है। यह निरक्षरों के लिए पूर्णतः अनुपयोगी एवं एवं अनु अनुपयोगी है। इसका संबंध निश्चित सीमावधि से है जिसका प्रकाशन से संबंध है, अर्थात इसका समाचार नियत अवधि में ही पाठक के समक्ष पहुंच पहुंचता है, जबकि ताज़ा तरीन घटनाओं का टीवी रेडियो से संचार प्राप्त कर लेते हैं। इसके संपादक एवं पत्रकारों को अपनी बात रखने की शब्द शिखा शब्द सीमा निर्धारित होती है, जिसके कारण ऐसी बातों पर ध्यान रखना रखा जा सके। ठीक है, आगे देखिए, आगे है श्रव्य माध्यम।
इस माध्यम से प्राप्त संचार के निम्न निम्नलिखित समय की प्रतिक्रिया सॉरी प्रतीक्षा करनी पड़ती है। इसके खबर को पीछे लौट कर सुनने की सुविधा नहीं है। फिर भी इस माध्यम की खूबियाँ या खामियाँ या कमियाँ से इनकार नहीं किया जा सकता है। इसकी सबसे बड़ी विशेषता वह है इससे साक्षर एवं निरक्षर दोनों तरह के लोग प्रभावित होते हैं। रेडियो मूलतः एक रेखीय जनसंचार का माध्यम है। इसमें शब्दों का एवं ध्वनियों का विशेष महत्व होता है। इसकी खामियाँ भी कम नहीं है जिसको से इनकार करना संभव नहीं है। सबसे बड़ी खामी इस इसकी यह है कि इसके खबरों के पीछे की तरफ लौट कर सुनने की सुविधा नहीं होती है। इतना ही नहीं, इसको संचार के लिए नियत समय तक प्रतीक्षा करनी पड़ती है। रेडियो में संक्षिप्त तारों का प्रयोग करते समय विशेष सावधानी बरतनी पड़ती पड़ी थी। आगे है इलेक्ट्रॉनिक माध्यम टेलीविज़न। देखिए, रेडियो की ही तरह टेलीविज़न भी एक रेखीय जनसंचार माध्यम है। इस माध्यम में शब्दों एवं ध्वनियों की अपेक्षा दृश्यों, तस्वीरों का महत्व सबसे ज़्यादा देता है। इसमें शब्दों का चयन दृश्य के अनुसार किया जाता है। इसके लिए दृश्य और शब्दों को सहयोगी के रूप में माना माना जाना पड़ता है। ठीक है, काम करना पड़ता है। ठीक है, आगे देखिए, आगे है कि टेलीविज़न में प्रसारित होने वाले संचार में भाषा और शैली स्तर पर काफ़ी सावधानी की ज़रूरत होती है। इसके संचार को लिखते समय वाइट पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। वे वाइट ही वॉइस ओवर अथवा दृश्यों का अंतराल भरने के लिए सेतु का काम करते हैं। इसके अंतर्गत फिल्म, टेलीविज़न और रंगमंच या अन्य डिजिटल माध्यम आते हैं। जनसंचार का सबसे सुलभ, लोकप्रिय एवं सशक्त कोई माध्यम बना है तो वह है टेलीविज़न। ठीक है, अगर किसी को इसकी शक्ति और प्रभाव का एहसास सर्वप्रथम हुआ हो तो वह इंदिरा गांधी, उन्हीं के नेतृत्व में देश में दूरदर्शन का जाल बिछा चुका था। ठीक है, उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में दूरदर्शन का प्रभाव गाँवों तक फैलने लगा, लोग आकृष्ट होने लगे थे। आधुनिक युग का कोई महान आविष्कार है तो वह है मोबाइल। इसने विश्व के लोग के जीवन स्तर को ही बदल डाला है। आप घर में हो तो, ऑफिस में हो तो, सफ़र में हो तो, या किसी सुदूर शहर या गाँव में हो या देहाती क्षेत्र में, एक कर्ल में वार्ता संघर्ष संभव हो जाता है, जहाँ आधुनिक मानव जीवन के दशा और दिशा ही बदल जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
आगे देखिए, संविधान में हिंदी को राजभाषा का पद मिला है। इसे जीवन के हर क्षेत्र में उपयोगी बनाने और व्यवहारिक रूप देने के क्षेत्र में हिंदी भाषा की प्रयुक्तियाँ का प्रयोग बढ़ा है। हिंदी एक सक्षम भाषा अतः सक्षम भाषा है, अतः इसमें विज्ञापन साहित्य का विकास नहीं हो सकता है। ऐसी बात सोचना ही हास्यास्पद है कि हिंदी विज्ञापनों में हिंदी की आकर्षण क्षमता इसलिए बढ़ा है कि हिंदी विज्ञापनों की संख्या सकारात्मक होती है। इंदिरा गांधी में वाक्य संरचना उपयाक पटबंध तथा शब्द संपदा की प्रयुक्त अधिकारी छात्र में आधिकारिक मात्रा में होता है। अतः यह ग्राहकों और दर्शकों को अपनी ओर आकर्षित करने में सक्षम है। जो विज्ञापन लेखक सामाजिक और सांस्कृतिक सरोकार से जुड़कर हिंदी में मौलिक विज्ञापन लिखते हैं, उनकी ओर जन जन मन सहज रूप से है आकृष्ट होता है कि विज्ञापन लेखक अपनी ज़रूरत के अनुसार हिंदी विज्ञापन लिखते समय नए नए प्रयोग कर रहे हैं। वे इन प्रयोग के लिए उसे शब्द विचलन, शब्द स्थानांतरण और समान समानांतरता का सहारा भी ले रहे हैं। आकर्षण तुलनात्मक पदावली के प्रयोग में क्षमता का प्रयोग दे रहे हैं। वे अलंकारों, मुहावरे और सूत्रधार सूत्रध वाक्यों तथा तरह तरह के भाषिक भाषिक प्रयोगों को अपनाकर हिंदी के लिए काम करने के प्रति प्रतिबद्ध है, जिससे हिंदी अपना क्षेत्र विकास कर रहा है। देखिए, किसी भाषा का एक अनिवार्य गुण उसकी श्रुति मधुरता एवं पठनीयता है। विज्ञापन की भाषा ऐसी होनी चाहिए जिससे समाज का हर वर्ग या हर स्तर के लोग रीझ सके और आकर्षित हो सके। इतना ही नहीं बल्कि निहित संदेश को भी सुगनात्मक पूर्वक समझ बूझकर उसका अनुकरण कर सके। इस क्षेत्र में भी प्रोत्साहन का काम जारी है। हिंदी अपने आप को पूर्ण सक्षम बना चुकी है, हर चुनौती से मुकाबला करने में सक्षम है। इसकी संभावना पूर्ण जिससे इसकी उत्तीर्णता की शक्ति वर्तमान हो जाए। ठीक है, हिंदी केवल भाषा नहीं, यह दिलों को जोड़ती है। इसकी संप्रेषता में जो बात है वह दूसरी भाषा में नहीं है। यह बात कोई अहिंदी भाषी कहे तो समाज विश्वास नहीं करेगा। ठीक है, समाज को विश्वास जो है वो सहज नहीं होता है। ठीक है, खासकर ऐसे लोग जो इंडिया को जानते नहीं, उसका हिंदी प्रेम हैरत में डालता है। मध्य अफ्रीका का देश चाड ऐसे ही देशों में शुमार है जहाँ हिंदी सीखना जुनून बन गया है। यहाँ के युवकों ने पहले हिंदी सीखी, फिर दूसरे को सिखाने लगे। यहाँ अब इसकी पूरी टीम है जिनका काम युवाओं को हिंदी सिखाना है।
तब तो कहा जा रहा है मध्य अफ्रीका के देश चाड में हिंदी सीखने का जुनून। ठीक है, आगे देखिए, आगे है कि हिंदी के बढ़ते महत्व को ब्रिटिश राजनयिकों ने वर्ष 2012 में सक्षम लिया था। उन्होंने तभी से प्रयास शुरू किए कर दिए थे। कॉलेज के एल ए लेवल यानी कि भारत के प्लस टू के बराबर कोर्स में इंग्लिश पढ़ाया जाना शुरू किया गया है। शुरुआत में यूँ तो उपनिषदों उपनिषद वाक के दौरान सत्रहवीं सदी से ही शुरू हो गई थी, लेकिन इसका व्यापक स्वरूप अब सामने आ रहा है। कई टीवी चैनलों और फ़िल्म में अब खुलकर इसका इस्तेमाल शुरू हो गया है। दरअसल कई अंग्रेजी बोलने वाले देशों में हिंदी के कई शब्द प्रचलित हैं। पायजामा और शैम्पू जैसे शब्द भारत में भी, भारत में ही शुरू हुए माने जाते हैं, जो दुनिया में प्रचलित है। कॉलेज में इंग्लिश के कक्षा ले रहे भारतीय मूल के शिक्षक विराज शाह ने बताया है कि इसके लिए वे भारत फ़िल्मों की मदद ले रहा है। इस कोर्स को लेकर इस कोर्स को लेकर छात्रों की अच्छी प्रतिक्रिया को देखते हुए सितंबर में अगले सत्र से कोर्स की अवधि बढ़ा जा सकती है। आगे है, हिंदी का आर्थिक महत्व इस ओर संकेत कर रहा है। ब्रिटेन में कई भारतीय कंपनी और भारत में नौकरी के लिए ब्रिटिश छात्रों को इंग्लिश की ज़रूरत पड़ रही है। भारत में अंग्रेजी के प्रति लोगों में फ्रेंच ऐसा है कि हिंदी को बढ़ाना को बढ़ावा देना देने के लिए सरकार स्तर तक पर प्रयास किए जाते हैं। वह इसके उल्टे ब्रिटेन में अब हिंदी को लेकर दिलचस्पी बढ़ती जा रही है। हिंदी को, हिंदी में तकनीकी साहित्य के सृजन को प्रोत्साहित करने के लिए शब्दावली का मा, मानकीकरण करना जारी है। इसको विकास के लिए तकनीकी विकास को बढ़ावा देना जा रहा है, बढ़ावा दिया जा रहा है। और टाइपराइटर और टेलीप्रिंटर और आशुलिपि और कंप्यूटर के रूप में तकनीकी संसाधनों का हिंदी में, हिंदी के लिए अधिक समर्थक विकास किया जा रहा है। इसके तकनीकी साहित्य के लेखक, लेखन की प्रगति के लिए अधिक समर्थ विकासात्मक सुविधा की व्याख्या व्यवस्था दी जा रही है। सरकार ने इस दिशा में प्रयास तेज़ी से कर रहा है। इसके द्वारा हिंदी में प्रशिक्षण की भी व्यवस्था की गई है। हिंदी को प्रोत्साहन दिया जा रहा है। इसमें साहस और प्रदर्शन की आवश्यकता है। इसके निश्चित कुछ जोखिम उठाने की ज़रूरत है। अब हिंदी विश्व स्तर पर वैज्ञानिक और तकनीकी प्रगति के साथ कदम में कदम मिलाकर चलने के लिए प्रयासरत है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।